Hello friends and very warm welcome to Chiki's Biology another video. In this video today we will discuss about pharma jobs कौन से स्टूडेंट्स के लिए सही होती हैं। आज मैं आप लोगों को इस क्वेश्चन का एक अप्रोप्रिएट आंसर दूंगा, बट इस क्वेश्चन का अप्रोप्रिएट आंसर देने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि फिजिक्स वाला आप लोगों के लिए बहुत सारे बैचेस लेके आया है और इन बैचेस का जो अनाउंसमेंट इन्होंने किया है वो किया है अपने सेकंड विश्वास दिवस के मौके पे। और फ्रेंड्स इन सभी बैचेस का सब्सक्रिप्शन आप लोग ले सकते हैं। इसके लिए जो लिंक्स हैं वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं और ये इंडिया का number one online learning platform है। csir net के लिए शुद्ध बैच लेके आई हैं जिसके सब्सक्रिप्शन की कॉस्ट इक्कीस सौ रुपये है और iit jam के लिए जो इनका साकार बैच है उसके लिए जो सब्सक्रिप्शन की कॉस्ट है वो इक्कीस सौ रुपये है। और अगर आप लोग यहाँ पे मेरा कोड यूज़ करते हैं जो है सी बी थ्री हंड्रेड दस दस मार्च से पहले, तो फ्रेंड्स आप लोगों को थ्री हंड्रेड का एडिशनल डिस्काउंट यहाँ पे मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स अब अपने मेन टॉपिक पे बात करते हैं। आप लोगों को जो है Pharma Jobs कब ज्वाइन करनी चाहिए या किन स्टूडेंट्स को ये जॉब ज्वाइन करनी चाहिए, किसके लिए बेस्ट होती हैं ये जॉब्स, इस पे आज हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। फ्रेंड्स जो आप लोगों की बैचलर डिग्री होती है, बैचलर डिग्री के बाद वो बी फार्मेसी की डिग्री है या बी टेक बायोटेक्नोलॉजी की डिग्री है, बी एस सी की डिग्री है, किसी भी बैचलर डिग्री के बाद फार्मा जॉब को ज्वाइन नहीं करना चाहिए, मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ। बट आप लोगों के पास अगर इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है या फ्रेंड्स आप लोग अपनी मास्टर डिग्री नहीं कर पा रहे हैं या आपका कोई भी कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं निकल रहा है या आप लोगों की फैमिली आपको सपोर्ट नहीं कर रही है आगे फर्दर हायर एजुकेशन के लिए, या फिर आपके पास में जो है बहुत सारे कारण हैं मास्टर डिग्री ना करने के या आगे फर्दर हायर स्टडीज़ में न जाने के, तो फ्रेंड्स फिर बैचलर्स के बाद जो है आप लोगों के लिए बेस्ट होती है ये जॉब। बट अगर आपके पास में अदर ऑप्शंस हैं तो मैं कभी आप लोगों को ये रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप जो है अपनी फार्मा जॉब वहाँ पे करें, क्योंकि यहाँ पे जो बैचलर्स के बाद लाइफ होती है वो अच्छी नहीं होती। और मैं आप लोगों को ये बोलूँगा कि मास्टर्स के बाद भी यहाँ पे लाइफ अच्छी नहीं होती, बट जो परेशानियाँ बैचलर्स के बाद यहाँ पे आएंगी उनमें से फिफ्टी परसेंट जो परेशानियाँ हैं या जो दिक्कतें आप लोगों के लिए हैं वो मास्टर्स के बाद कम हो जाएंगी। ये भी यहाँ पे इसके साथ में पॉइंट जुड़ा हुआ है। और मास्टर्स के बाद जब आप यहाँ पे ज्वाइन करते हैं तो दो, दो साल का जो एक्सपीरियंस होता है, टू इयर्स का जो एक्सपीरियंस होता है वो मस्ट होता है। उसको जब आप लोग गेन कर लेते हैं तो आप लोगों को फिर job satisfaction, good salary, promotion और और भी एडिशनल चीज़ें वहाँ पे मिलती हैं।
बट अगर आप लोगों के पास में मास्टर्स के बाद या बैचलर्स के बाद आगे फर्दर हायर एजुकेशन में जाने के ऑप्शन हैं, लाइक जैसे कि पीएचडी में, तो आप पीएचडी कंटिन्यू करें, जॉब के लिए बिल्कुल मत जाएं। इसके भी कारण हैं, इसके भी आप लोगों को मैं यहाँ पे बहुत सारे कारण बताऊंगा, बहुत सारे रीजंस यहाँ पे दूंगा कि क्यों Pharma Jobs अच्छी नहीं होती या किन स्टूडेंट्स के लिए अच्छी ये होती हैं। तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए अच्छी होती हैं जिनके परसेंटेज मास्टर्स में कम होते हैं या जिनका कोई भी कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है वो क्वालिफाई नहीं होता आफ्टर बैचलर्स या आफ्टर मास्टर्स। तो फ्रेंड्स उनके लिए जॉब्स अच्छी होती हैं। मीन्स कि जिनके पास कोई ऑप्शन नहीं है वो इन जॉब्स में जाएं, जिनके पास में मल्टीपल टाइप्स ऑफ ऑप्शंस हैं तो फ्रेंड्स वो जो है इन जॉब्स में बिल्कुल मत जाएं, Pharma Jobs में बिल्कुल मत जाएं। और जो एकेडमिक की जॉब होती है वो ज़्यादा सही होती है। एकेडमिक्स के सेक्शन की जो जॉब्स होती हैं, दो टाइप की जॉब्स होती हैं, एक इंडस्ट्रियल जॉब, एक होती है एकेडमिक्स जॉब। तो फ्रेंड्स जो Pharma जॉब होती है वो एक इंडस्ट्रियल टाइप जॉब होती है, और जो क्यू ए क्यू सी प्रोडक्शन की जॉब होती है इन तीन डिपार्टमेंट्स की, उसमें तो और ज़िंदगी ख़राब हो जाती है। अगर आप लोगों को आर एन डी की जॉब मिल रही है, एफ एन डी की जॉब मिल रही है, तो मैं एक परसेंट मान सकता हूँ कि वहाँ पे आपकी लाइफ अच्छी हो जाएगी। बट ये जो दो जॉब्स मिलती हैं ये बहुत ही लकी स्टूडेंट्स को मिलती हैं, और ये जॉब्स जो हैं आफ्टर मास्टर डिग्री मिलती हैं। और कई जगह पे तो जो है आफ्टर मास्टर जो है इन डिपार्टमेंट्स में जाने के लिए वन टू टू या थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मस्ट होता है, तभी आर एन डी और एफ एन डी में काम करने का मौका मिलता है। तो यहाँ पे थोड़ी जॉब अच्छी होती है। बट एकेडमिक्स में क्या होता है, अगर आप लोगों ने पीएचडी कर लिया after csir net exam qualify करने के बाद, या फिर गेट एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद, या फिर जी पैट एग्ज़ाम, अगर आप लोग फार्मेसी कैंडिडेट्स हैं तो जी पैट एग्ज़ाम होगा आफ्टर बी फार्मेसी। तो इन सभी एग्ज़ाम्स को अगर आप लोग क्वालिफाई करते हैं और एम फार्मेसी करते हैं गेट के बाद में after B tech biotechnology, M tech biotechnology course करते हैं, आफ्टर एम एस सी आप लोग csir net life sciences exam का को क्वालिफाई करने के बाद में पीएचडी करते हैं, तो फ्रेंड्स आप लोगों की जो जॉब आपको मिलेगी वो बहुत ही अच्छी जॉब मिलेगी। क्योंकि जिसकी जितनी मेहनत बड़ी होती है, जिसकी जितनी डिग्री बड़ी होती है, उसकी सक्सेस भी उतनी बड़ी होती है। बट बड़ी सक्सेस को पाने के लिए हम लोगों को ज़्यादा एफर्ट्स वहाँ पे लगाने पड़ते हैं। तो अगर आप लोगों के पास में ऑप्शंस हैं after your bachelors, after your masters, apart from pharmacy job, तो आप लोग उन सभी ऑप्शंस के साथ में डील करें, फार्मेसी जॉब में बिल्कुल मत जाएं। और अगर आप लोगों को एक वहाँ पे डाउट है या आप लोगों को रिस्क है कि ये मेरा कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्ज़ाम क्वालिफाई होगा या नहीं होगा, तो फार्मा जॉब जा Pharma Jobs में जाने का जो ऑप्शन है वो तो फिर खुला हुआ ही है, तो आप लोग रिस्क ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स।
कोई भी कॉम्पिटेटिव एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए रिस्क आप लोग जो हैं उठा सकते हैं। और आप आप लोगों का अगर एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाता है तो आपको हायर एजुकेशन में चांस मिलेगा, नहीं होता है तो फिर रिज़र्व में जो है लास्ट में जो है फार्मा जॉब को आप लोग रख सकते हैं, बट शुरू में इस जॉब के बारे में बिल्कुल मत सोचें। और फ्रेंड्स बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी होती हैं कैंडिडेट्स के सामने, जैसे कि कई बार फैमिली में कुछ ऐसा हो जाता है कि फैमिली की फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब हो जाती है, तो फ्रेंड्स फैमिली सपोर्ट नहीं कर पाती स्टूडेंट्स को। इस तरह की कंडीशंस में मजबूरी हो जाती है फार्मा जॉब में जाने की। तो इन सभी कंडीशंस में आप लोग जो हैं फार्मा जॉब में जा सकते हैं। बट अगर इस तरह की कोई कंडीशन आप लोगों के साथ में नहीं है तो फार्मा जॉब में ना जाके आफ्टर बैचलर्स आफ्टर मास्टर्स आप लोग हायर एजुकेशन की तरफ अपना रुख कर सकते हैं या करें। ये मेरा आप लोगों को पर्सनल सजेशन है। और अगर कोई कॉम्पिटेटिव एंट्रेंस एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं हो रहा है तो भी जा सकते हैं Pharma Jobs में। बट अगर कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्ज़ाम क्वालिफाई आप लोग कर सकते हैं, आप लोगों के मन में ऐसा कुछ चल रहा है या एक पॉजिटिव थिंकिंग आपकी है, तो फिर कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए मेहनत से वहाँ पे आप लोग जो है तैयारी करें। उसके बाद जो है कुछ कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं उनको डाउट रहता है कि इस एग्ज़ाम कोई भी कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्ज़ाम में क्वालिफाई कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर चांस लेके देखें, क्योंकि Pharma Jobs के तो ऑप्शन खुले हुए ही हैं, मैंने आप लोगों को बताया है। So thank you friends, thank you for watching and do subscribe the channel for upcoming videos and latest updates. Thank you friends.